With mirth and laughter let old wrinkles come and let my liver rather heat with wine than my heart cool with mortifying groans. दोस्तों, ये किताब Merchant of Venice William Shakespeare ने 1600 ईस्वी में लिखी थी और इन शब्दों का अर्थ है कि मैं अपने बुढ़ापे में हंसते खेलते चले जाऊं और मुझे अपने दिल को दुखाना ना पड़े वरीज, चिंता और stress से, और मैं शराब पी के चाहे अपने कलेजे को दुख दूं, पर मैं इन चिंताओं से दूर रहूं। दोस्तों, आपको भी इन चिंताओं से दूर रहना चाहिए, वरी या stress से दूर रहना चाहिए, पर शराब नहीं पीनी है। आज की डेट में homeopathy है और homeopathy की बहुत अच्छी एक मेडिसिन है जो आपको stress और वरी से मुक्त कर सकती है। stress और वरी से जो आपकी बॉडी को नुकसान पहुंच रहा है उससे आपको राहत दे सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं homeopathy और stress के ऊपर विस्तार पूर्वक चर्चा। हजार मर्जों की एक दवा। दोस्तों, ये मुहावरा तो आपने कई बार ही सुना होगा, पर शायद इस पे यकीन करना मुश्किल होता है कि ऐसी क्या एक दवा हो सकती है जो हजार मर्जों को ठीक करे। तो दोस्तों, 24 साल पहले जब मैंने practice शुरू की तो शायद मैं भी आश्चर्यजनक हो जाता इस चीज़ को सुन के कि हजार मर्जों को एक दवा ठीक कर सकती है। पर मेरी बात मानिए दोस्तों, आज इतने सालों की practice के बाद मैंने homeopathy में एक दवा देखी है जो बहुत सारे मर्ज जो कि एक एक प्रॉब्लम या एक चीज से शुरू होते हैं जिसे हम stress कहते हैं, उसकी एक दवा homeopathy में है जो बहुत सारी बीमारियों को ठीक कर देती है या बहुत सारी बीमारियां जो कि stress से पैदा होती हैं उनको ठीक कर देती है। दोस्तों, मैं हूं Dr. Vikas Sharma, homeopathic doctor, और आज हम चर्चा करेंगे कि ऐसी कौन सी दवा है homeopathy में जो आपकी इतनी सारी बीमारियां जो कि stress या वरी से शुरू होती हैं उनको ठीक कर देती है। दोस्तों, उस मेडिसिन का नाम है Kali phos. Kali phos एक homeopathy मेडिसिन है जो 200-250 साल से homeopathy में यूज की जा रही है और stress और stress से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको ठीक करती है। दोस्तों, stress से होने वाली बीमारियों की लिस्ट बहुत लंबी है और उनको याद करना मेरे लिए भी मुमकिन नहीं है, इसलिए मैंने उनकी लिस्ट बनाई है जो कि मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले है लो एनर्जी लेवल्स। आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी लग सकती है, आप में दिनचर्या की जो भी काम है उनको करने की शक्ति नहीं रहती है, सर दर्द, हेडेक्स, आईबीएस। आईबीएस को ठीक करने में Kali phos का बहुत अच्छा रोल है। दोस्तों, मैंने बहुत सारे केसेस जिनको मैं बहुत साल तक पेट की बीमारी समझ के पेट की दवाइयों से, कार्बोवेज, नक्स वोमिका से ठीक करने की कोशिश करता रहा, अल्टीमेटली वो जाके ठीक हुई kali phos से। मेरे पास एक पेशेंट है, एक लेडी हैं जिनको पिछले 20 साल से आईबीएस था और मैं उनको बहुत सारी दवाइयाँ पेट से रिलेटेड दे दे के जब थक गया तो एक दिन मेरे दिमाग में विचार आया कि क्यों ना मैं इनको kali phos ट्राई करूँ। और उसी दिन मैंने kali phos को, उस kali phos के पोटेंशियल को रियलाइज़ किया कि वो किस तरह से जो डिसऑर्डर साइकोसोमैटिक होते हैं, यानी कि हमारे मानसिक तौर पे शुरू होके हमारे शारीरिक तौर पे आते हैं, फिजिकल लेवल पे आते हैं, उनको ठीक करने में बहुत ही कारगर साबित होती है kali phos. तो वहां से शुरुआत हुई मेरी kali phos की डिस्कवरी और कैसे वो stress रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकती है। तो नेक्स्ट बीमारी जिस पे हम आते हैं वो है शरीर में दर्दें, छाती में दर्द, नींद ना आना, इंसोम्निया के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसके ऊपर भी मैं बात करना चाहूँगा कि बहुत साल तक मैं कॉफ़ी और बाकी दवाइयाँ देता रहा। जब मुझे रिलीफ नहीं मिला तो अल्टीमेटली मैंने ये रियलाइज़ किया कि kali phos बहुत अच्छी दवाई है और मैं भी कई बार kali phos लेता हूँ रात को जब मुझे नींद की समस्या आती है। दोस्तों, एक और बीमारी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो है इरेक्टाइल डिसफंक्शन या लो सेक्सुअल डिज़ायर। stress हमारी सेक्स की डिज़ायर या सेक्स की परफॉर्मेंस को बहुत बुरी तरह अफेक्ट कर सकता है। वहाँ kali phos बहुत ही अच्छा साबित कर होती है, बहुत ही अच्छी मेडिसिन है सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के लिए। टिनाइटस में कान में आवाज़ें सुनाई देती हैं stress के कारण, उनमें भी kali phos हेल्प कर सकती है। ईटिंग disorders, कुछ लोग ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं, कम खाना शुरू कर देते हैं stress में, ये भी stress के सिम्टम्स होते हैं। इनएबिलिटी टू फोकस, बच्चों में बहुत बारी देखा जाता है कि stress के कारण वो अपनी पढ़ाई में फोकस नहीं कर पाते, वहां पर kali phos बहुत अच्छा काम करती है। Increased use of alcohol, stress आपको अल्कोहल ज़्यादा लेने के लिए प्रीडिस्पोज करता है, तो वहां पर भी kali phos हेल्प कर सकती है अगर किसी को अल्कोहलिज्म की प्रॉब्लम हो। हार्ट डिजीज, दोस्तों यहाँ मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप कार्डियोलॉजिस्ट की राय ज़रूर लें, पर फिर भी आप kali phos ले सकते हैं, पर अगर आपको हार्ट डिजीज है stress के कारण तो उसका आपको कार्डियोलॉजिस्ट से उपचार करवाना ज़रूरी है। आखिर में मैं आता हूँ हाई ब्लड प्रेशर। दोस्तों हाई ब्लड प्रेशर अगर stress से हो रहा है तो kali phos हेल्प कर सकती है, बट हाई ब्लड प्रेशर और भी बहुत सारी चीज़ों के कारण होता है। तो दोबारा से मैं यही कहूँगा कि अपने कार्डियोलॉजिस्ट का ओपिनियन ज़रूर ले, ले लीजिएगा। दोस्तों बहुत सारी बीमारियां हैं जो कि stress जिन्हें शुरू करता है, homeopathy में kali phos हेल्प कर सकती है, और भी दवाइयां हैं, पर kali phos सबसे उम्दा मेडिसिन है। देखिए ऐसा नहीं है कि kali phos इन सब बीमारियों को ठीक करती है, kali phos हमारी बॉडी को हेल्प करती है टू फाइट दी हमारी बॉडी में एक एबिलिटी लाती है टू हैंडल stress और हमारी बॉडी को स्ट्रॉन्ग करती है stress से फाइट करने के लिए। तो दोस्तों आ, मैं अब इस चीज़ पे चर्चा करूंगा कि Kali Phos लेनी कैसे और मैं कैसे यूज़ करता हूं अपनी क्लिनिक में। दोस्तों मैं Kali Phos पेशेंट्स को देता हूं सिक्स एक्स पोटेंसी में चार चार गोलियां दिन में चार बारी। जिन लोगों के पास समय ज़्यादा ना हो और उनको लगता है कि चार बारी नहीं खा सकते, वो आठ गोलियां सुबह, आठ गोलियां शाम को ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी चर्चा Kali Phos, stress और homeopathy के ऊपर। आपको कोई भी सवाल या जवाब हो आप नीचे कमेंट्स छोड़ सकते हैं या हमें ईमेल कर सकते हैं Vikas at doctor homeo dot com में। दोस्तों अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार।